हेलो दोस्तों, जय महाकाल। मैं आपका दोस्त चंद्रशेखर Sunya to infinity channel में आप सभी दोस्तों का हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबाएं, जिससे नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। दोस्तों वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर भी करें। दोस्तों वीडियो पूरा ज़रूर देखें, जिससे आगे आने वाले एग्जाम हैं RPSC, UPSC, RAS, NTPC, group D, patwar, VDO, Vanrakshak, Vanpal, high court, इन सभी के लिए आपको बहुत सहायता मिलेगी। तो शुरू करते हैं दोस्तों अपना टॉपिक आज का गुप्त शासन प्रणाली। इससे बाहर कोई भी क्वेश्चन नहीं रहेगा दोस्तों। गुप्तकालीन शासन प्रणाली से तो बाहर पढ़ने की कुछ भी ज़रूरत नहीं है, बस इसको क्लियर कर लेना, आपका शासन गुप्तकालीन शासन क्लियर हो जाएगा दोस्तों। तो हम शुरू करते हैं गुप्त शासन का स्वरूप कौन सा था या किस प्रकार का था। तो याद रखना दोस्तों, गुप्त शासन का स्वरूप राजतंत्रात्मक हुआ करता था, ठीक है। और इसकी सर्वोच्च सत्ता किसके उपयोग, कौन उपयोग करता था राज्य तंत्रात्मक का, तो वो था दोस्तों सम्राट इसका उपयोग करता था, ठीक है। ये क्वेश्चन कई बार आपको मिला भी होगा टेस्टों में, एग्जाम में, कि देवत्व का सिद्धांत किस शासन में प्रचलित हुआ करता था। तो दोस्तों देवत्व का सिद्धांत गुप्तकालीन शासकों में प्रचलित था। राजपद किस प्रकार का था या किस आधार पर था या किस सिद्धांत पर आधारित था, तो राजपद दोस्तों वंशानुगत था। किस प्रकार का था? वंशानुगत था गुप्तकालीन शासन में, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं, प्रजा अपने राजा को पृथ्वी पर ईश्वर का प्रतिनिधित्व मानती थी इस शासन के अनुसार, ठीक है। प्रयाग प्रशस्ति में इंपॉर्टेंट वेरी वेरी कि प्रयाग प्रशस्ति में समुद्रगुप्त को पृथ्वी पर शासन करने वाला ईश्वर का प्रतिनिधित्व कहा था या कहा जाता था, ठीक है। फिर बताता हूँ आपको कि गुप्त सम्राट परम देवता, परम भट्टारक, महाराजाधिराज, पृथ्वीपाल, परमेश्वर, सम्राट, एकाधिकार एवं चक्रवर्तनिक जैसी उपाधियां धारण करता था। ये वेरी इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछा गया क्वेश्चन है इनमें से। परम भट्टारक की उपाधियां किसके काल में दी जाती थी या महाराजा धीराज की उपाधियां किस काल में दी जाती थी, तो इनको ध्यान रखना दोस्तों, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। फिर नेक्स्ट चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन की ओर कि सामंतवाद पद्धति, विकेंद्रीकरण सत्ता, केंद्रीय सत्ता, ये गुप्त शासन के प्रतीक माने जाते हैं। कौन कौन सी? सामंतवाद पद्धति, विकेंद्रीकरण सत्ता और केंद्रीय सत्ता, ये गुप्त शासन के प्रतीक हुआ करते थे दोस्तों। अभिलेखों के अनुसार मैं बात करूं तो ये वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि सचिव या मंत्री को राजा की तीसरी आंख के नाम से जाना गया है। सचिव और मंत्री को इंपॉर्टेंट वेरी वेरी, patwar के लिए भी, और VDO के लिए भी, ठीक है। फिर है महादंडनायक को क्या कहते थे या क्या काम करता था महादंडनायक? तो यह दोस्तों यह पद युद्ध तथा सैन्य सक्रियता से संबंधित था, ठीक है। यह पद कौन किससे संबंधित था? सैन्य सक्रियता से। महाप्रतिहार की बात करें दोस्तों तो ये राजप्रसाद की देखरेख का कार्य करता था, ठीक है। फिर नेक्स्ट है दंडपाशिक, ये पुलिस विभाग का सर्वोच्च अधिकारी हुआ करता था दोस्तों, दंडपाशिक। फिर नेक्स्ट है भंडागाराधिकृत। भंडागाराधिकृत ये राजकोष का या राज्य कोष का प्रमुख हुआ करता था, ठीक है। महापक्षपटलिक इसे लेखा विभाग का प्रमुख कहा गया है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। विनय स्थिति संस्थापक किसे कहते थे? ये शिक्षा विभाग का अधिकारी हुआ करता था, सर्वाध्यक्ष होता था, समस्त केंद्रीय विभागों का निरीक्षण भी करता था ये। महामहीपलिपति पीलपति तो ये गज सेना का नियंत्रण और संचालन करता था, ठीक है। विनय पुरुष की बात करें दोस्तों तो विनय पुरुष आगंतुकों को सम्राट के समक्ष प्रस्तुत करता था। जो भी कोई सम्राट के दरबार में आता था तो उनको राजा के सामने प्रस्तुत या सम्राट के सामने प्रस्तुत करता था, ठीक है। प्रांतों की बात करें दोस्तों तो प्रांतों को मुक्ति भी कहते हैं, ठीक है। और इसकी शासन जो प्रांतीय शासन हुआ करता था उसकी नियुक्ति कौन करता था दोस्तों? तो वो सम्राट ही करता था, ठीक है। कई नाम दिए गए हैं इसे, जैसे उपरिक महाराज, गोप्त भी कहते हैं, भौगिक भी कहते हैं, भोगपति भी कहते हैं और राज्य स्थानीय भी कहते हैं, ठीक है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, अभी सभी के बारे में बात करेंगे, गोप्त, गुप्त, भौगिक जो इनके बारे में। शासकों के प्रमुख परामर्शदाता को कुमार मात्य कहा जाता था। क्या कहा जाता था? कुमार मात्य कहा जाता था। किसको? शासकों के जो प्रमुख होते थे उनको जो परामर्श देते थे उनको कहा जाता था। और कुमार महात्य की बात करूं दोस्तों तो विषयपति होते थे उसको कुमार महात्य कहते थे। और विषयपति क्या होते थे? विषयपति क्या होते थे? विषयपति जो जिले मतलब उसकी वो करते थे सहयोग, उसे कहते थे। जैसे जिला प्रशासन में पढ़ेंगे हम अपने जिले स्तर पर एक परिषद होती थी। क्या होती थी? एक परिषद होती थी जिसे विषय परिषद कहा जाता था। क्या कहा जाता था? विषय परिषद। प्रत्येक नगर में एक नगर परिषद होती थी। तो जो विषय परिषद होती थी उसका मुखिया कौन होता था? विषयपति। और विषयपति को कुमार मात्य भी कहा जाता था, ठीक है। अब क्लियर हो जाएगा कुमार मात्य को। फिर है नेक्स्ट चलते हैं अपने विषयपति के सहयोग हेतु समिति का गठन भी हुआ करता था। अकेला तो काम करता नहीं था वो, तो इसके सदस्यों को विषय महत्व कहा जाता था। क्या कहा जाता था? विषय महत्व कहा जाता था इस समिति के अध्यक्ष मतलब सदस्यों को, ठीक है। नगरों के प्रशासन की बात करते हैं तो नगरों के प्रशासन में नगर पालिकाएं, नगर महापालिकाएं द्वारा चलाया जाता था। किसके द्वारा चलाया जाता था? नगर महापालिकाओं द्वारा। और इसको पूर्वपाल नगर की मुख्य अधिकारी होता था। पूर्वपाल क्या होता था? नगर का क्या होता था? मुख्य अधिकारी होता था पूर्वपाल। Very important question. फिर है अब जो हम नेक्स्ट वाले जो इन क्वेश्चनों को हल करेंगे इनको वेरी वेरी इंपॉर्टेंट लगा देना, क्योंकि ये कई बार RAS में पूछे गए भी क्वेश्चन हैं, कई बार पटवारी में भी पूछे गए हैं इनमें से। तो इनको मैं बता दूं RAS और UPSC से क्वेश्चन लिए हैं ये, तो इनको ज़रूर याद रखिएगा। ये चारों एक ऑप्शन में थे, मैंने इनको अलग कर दिया, तो ये छोटे क्वेश्चन बनते हैं तो पटवारी में आने के फुल चांस हैं। ठीक है, तो याद रखना। प्रांतों को देश, भुक्ति अथवा अवनी कहा जाता था। क्या क्या कहा जाता था? प्रांतों को देश कहा जाता था, भुक्ति कहा जाता था और अवनी कहा जाता था। याद रखना, प्रांतों को ये सब कहा जाता था। अब जूनागढ़ अभिलेख की बात करते हैं दोस्तों, तो जूनागढ़ अभिलेख के अंदर जो सौराष्ट्र जो था वो एक देश के रूप में कहा गया था, या इसे जूनागढ़ अभिलेख में सौराष्ट्र के रूप में, सौराष्ट्र को एक देश के रूप में बताया गया। ठीक है, अब नेक्स्ट चलते हैं, देश का या राष्ट्र का प्रशासक कौन होता था? तो वो होता था गोप्ता। कौन होता था? गोप्ता हुआ करता था दोस्तों देश का या राष्ट्र का प्रशासक। ठीक है, सीमा प्रांतों के प्रशासन गोष्ठा कहलाते थे। क्या कहलाते थे? गोष्ठा। ये चारों बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखना एग्जाम की दृष्टि से। आगे चलते हैं, सीमा प्रांतों के प्रशासन को गोष्ठा कहते हैं। देश का राष्ट्र का प्रशासन क्या कहलाता है? गोप्ता। दोनों अलग अलग हैं, देखते हैं। अब हम ग्राम प्रशासन की बात करते हैं कि ग्राम प्रशासन में क्या क्या मुद्दे थे। तो ग्राम प्रशासन में ग्राम शासन की सबसे छोटी इकाई क्या होती थी? तो ग्राम शासन की सबसे छोटी इकाई ग्राम सभा। ठीक है, फिर आगे चलते हैं, ग्राम सभा द्वारा इसका प्रशासन संचालित होता था। किसके द्वारा? ग्राम सभा के द्वारा इसका प्रशासन शुरू होता था। याद रखना, सबसे छोटी इकाई पूछे, शासन की सबसे छोटी इकाई तो ग्राम होती थी। ठीक है, फिर ग्राम सभा का जो इसका प्रमुख संचालन कौन करता था? तो इसका प्रमुख संचालन ग्राम सभा करती थी। ठीक है, ग्राम सभा का मुखिया क्या कहलाता था? ग्रामिक। क्या कहलाता था? ग्रामिक। तथा सदस्यों को क्या कहा जाता था? महत्तर। मुखिया को क्या कहते हैं? ग्रामिक। सदस्यों को महत्तर कहा जाता था। गुप्तकालीन अभिलेखों में ग्राम सभा को ग्राम जनपद, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये कई बार पूछे गए हैं कि गुप्तकालीन अभिलेखों में ग्राम सभा को क्या कहा जाता था। वहाँ जनपद नहीं था, वहाँ पे ग्राम जनपद नहीं था, वहाँ पे पंचमंडली था। तो इसका राइट आंसर था पंचमंडली। तो याद रखना, गुप्तकालीन अभिलेखों में किसको? ग्राम सभा को पंचमंडली भी कहा जाता है। ठीक है, गुप्तकालीन प्रशासनिक इकाई क्रम इस प्रकार है जो आपको बता रहा हूँ कि पहले देश या राष्ट्रभुक्ति के नाम से जो जानते हैं वो आता था, उसके नीचे होता था विषय, फिर उसके नीचे होता था बीथी, फिर उसके नीचे पेट और लास्ट में सबसे छोटी इकाई ग्राम हुआ करती थी। ठीक है, नेक्स्ट चलते हैं न्याय प्रशासन की ओर। न्याय प्रशासन में आपको बता दूं कि न्याय प्रशासन का सबसे बड़ा जो था वो था सर्वोच्च न्यायाधीश। क्या होता था? सम्राट साम्राज्य का सर्वोच्च न्यायाधीश हुआ करता था। ये भी याद रखिएगा कि सम्राट जो था वो पूरे साम्राज्य का क्या था, एक न्यायाधीश हुआ करता था। ठीक है। नारद स्मृति के अनुसार न्यायालय को चार वर्ग थे। जब नारद स्मृति थी जो लेख, उसके अनुसार चार वर्गों में न्यायालय को बांटा गया। राजा का न्यायालय, इसको पता है आपको, राजा का न्यायालय। फिर नेक्स्ट चलते हैं पूंग। पूंग क्या थी दोस्तों? पूंग नगर में निवास करने वाली विभिन्न जातियों की एक समिति हुआ करती थी। विभिन्न छोट मतलब जातियां होती थी, उनकी एक समिति हुआ करती थी, उसको पूंग कहते थे। ठीक है। श्रेणी की बात करते हैं दोस्तों, तो श्रेणी धर्म के आधार पर अपने विवादों का निपटारा करती थी। जो श्रेणी हुआ करती थी वो जो भी धर्म होता था उसी के आधार पर अपने विवादों का निपटारा करती थी। कुल की बात करें दोस्तों, पता है सभी को, समान परिवारों के सदस्यों की एक समिति हुआ करती थी, उसे कुल कहा जाता था। ठीक है। अब नेक्स्ट बात करते हैं हम गुप्तकालीन अभिलेखों में न्यायाधीश का उल्लेख महादंडनायक के रूप में, दंडनायक के रूप में और सर्वदंडनायक के रूप में वो मिलता है। ठीक है। न्यायाधीश का उल्लेख किस किस के अनुसार मिलता है? महादंडनायक के रूप में भी जानते हैं, दंडनायक के रूप में जानते हैं और सर्व दंडनायक के रूप में इसका उल्लेख भी मिलता है गुप्तकालीन अभिलेखों में। फिर नेक्स्ट चलते हैं सैनिक संगठन। सैनिक संगठन की बात करें, इसमें चार प्रकार की सेना हुआ करती थी। राजा के पास एक स्थायी सेना थी। ठीक है। कौन कौन से थे चार? एक तो पदाती जो पैदल चलती थी, रथरोही रथ में, अश्वारोही घोड़े पर सवार, गज सेना जो हाथी पर सवार होकर रहती थी। ये थे चार प्रमुख अंग इनके सेना के। अब इसका सर्वोच्च अधिकारी के बारे में पूछ लेते हैं, तो सर्वोच्च सेना का अधिकारी कौन होता था? तो आपको बताऊं, सर्वोच्च सेना का अधिकारी दोस्तों महाबलाधिकृत होता था। क्या होता था? महाबलाधिकृत। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि गुप्तकालीन शासन प्रणाली में सर्वोच्च सेना का अधिकारी कौन होता था? तो महाबलाधिकृत इसका सर्वोच्च सेनाधिकारी होता था। ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं, हाथियों की सेना के प्रधान को दोस्तों क्या कहते थे? महापीलपति। क्या कहते थे? महापीलपति। फिर है गज सेना के नायक को क्या कहते हैं? कटुक बोलते हैं इसको। नायक को तो कटुक बोलते हैं, प्रधान को महापीलुपति कहते हैं। ठीक है। घुड़सवारों की सेना के प्रधान को भट्टा सस्वपति कहते हैं। क्या कहते हैं? भट्टवा सस्वपति कहते हैं। अश्व आ रखा है इसमें, इसलिए घुड़सवारों के प्रधान को कहते हैं। अश्वारोही सेना के प्रमुख को क्या कहते हैं? तो वो है अटासौपति। ठीक है, याद रखना दोनों ही, अगर दोनों प्रकार से आ जाए। अश्वारोही सेना के प्रमुख को क्या कहते हैं? अटासौपति। घुड़सवारों के सेना के प्रधान को क्या कहते हैं? भट्टा सौपति। दोनों प्रकार से क्वेश्चन पूछा जा सकता है, इसलिए दोनों का आंसर बता दिया गया है। पदाती सामानों की अवस्था करने वाले अधिकारी को क्या कहते हैं? रण भंडागरिका। क्या कहते हैं? रण भंडागरिका कहते हैं दोस्तों। जो पैदल सैनिक होते थे उनके अधिकारी को, जो अवस्था करते थे, उनकी व्यवस्था करते थे, उनके अधिकारी को। पदाती सेना की टुकड़ी, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों, कई बार पूछा गया क्वेश्चन है कि जो पैदल चलने वाले सेना की टुकड़ी होती थी उसको क्या कहते थे? तो उसको चमूए कहते थे। क्या कहते थे? चमू कहते थे। सातवाहन काल में भूमिदान की प्रथा हुआ करती थी। किसकी हुआ करती थी? भूमिदान की प्रथा हुआ करती थी सातवाहन काल में। लेकिन अगर ज़्यादा इसकी पॉपुलैरिटी बढ़ी, मतलब ज़्यादा इसके बारे में पूछे कि ज़्यादा भूमिदान किस काल में किए गए, तो वो दोस्तों गुप्तकालीन शासकों द्वारा। लेकिन स्टार्ट कब हुई थी ये भूमिदान की प्रथा? सातवाहन काल में हुई थी। ठीक है, नेक्स्ट चलते हैं। ग्रामीण भूमि को, जो ग्रामीण भूमि होती थी, ठीक है, patwar के लिए वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कि ग्रामीण भूमि को, भूमि स्वामी को ग्रामिका कहते थे। क्या कहते थे? ग्रामिका, कुटुंबिका और नस्तर, ये तीनों वर्ड इसी के लिए काम में लिए जाते थे। जैसे patwar की एग्जाम है तो इसके बारे में पूछ सकते हैं, क्योंकि ग्रामीण भूमि के अपन गांव में जानते हैं तो भूमि का सर्वेक्षण सभी कौन करता है? पटवारी। तो उसके लिए इम्पोर्टेंट है दोस्तों। ग्रामीण भूमि स्वामी को गुप्तकालीन शासन प्रणाली में क्या कहते थे? ग्रामिका कहते थे, कुटुंबिका और नस्तर, ये तीनों नाम इसी के हैं, तो ये इम्पोर्टेंट है पटवारी के लिए। छोटे किसानों को कृषि वाला, कृषक और किसान भी के नाम से जानते थे। गुप्तकालीन की बात करें प्रशासन के करों की, तो कर इम्पोर्टेंट है। तो यह गुप्तकालीन कर उदग्र, ऊपरिक, वट, भूत, धान्य, हिरण्य, अदेय, भाग और भोग, ये सभी दोस्तों गुप्तकालीन कर माने जाते हैं। ठीक है, फिर नेक्स्ट है विदेशी वस्तुओं पर जो कर लगता था उसे क्या कहते थे? तो वो था भूतावात प्रत्यात। क्या कहते थे? भूतावात प्रत्याय नामक कर लगाया जाता था। ठीक है, विदेशी वस्तुओं पर इंपॉर्टेंट है। गुप्तकाल में दास प्रथा भी प्रचलित थी। क्या थी गुप्तकाल में? एक तो जो शादी करवा देते हैं बचपन में, वो भी प्रचलित थी। गुप्तकाल में दास प्रथा भी प्रचलित थी, याद रखना इसको, इम्पोर्टेंट है।
ठीक है, तो आपको देखिए अल्पायु में विवाह प्रथा प्रथा भी थी, यहाँ पे सती प्रथा भी थी, इनका प्रचलन था इसी समय। और इम्पोर्टेंट कि इस काल में देवदासी प्रथा का भी प्रचलन था। कई बार पूछा गया क्वेश्चन है ये कि देवदासी प्रथा का प्रचलन कब हुआ था, तो वो है दोस्तों गुप्त काल में देवदासी प्रथा का प्रचलन हुआ था। ठीक है, अब नेक्स्ट चलते हैं, स्त्री शिक्षा का भी प्रचलन था इसमें। अर्थव्यवस्था की बात करते हैं तो अर्थव्यवस्था में राजकीय आय का प्रमुख स्रोत क्या हुआ करता था? गुप्तकालीन शासन प्रणाली में राजकीय आय का प्रमुख स्रोत क्या हुआ करता था? तो दोस्तों वो है कृषि और भूमि कर। ठीक है, कृषि और भूमि कर हुआ करता था। और अब आपको पूछ ले, ये भी पूछा गया क्वेश्चन है ये कि गुप्तकालीन शासन प्रणाली में सर्वप्रथम कौन सा उद्योग था? तो वो दोस्तों था वस्त्र उद्योग। क्या था? वस्त्र उद्योग स्थल। अब बात करते हैं उत्कृष्ट नमूने की कि गुप्तकालीन का उत्कृष्ट नमूना क्या है। तो आपको बता दूं, जो मेहरौली का जो लौह स्तंभ है, जो गुप्तकालीन धातु निर्माण कला का एक सर्वोत्कृष्ट उदाहरण है। मेहरौली का जो लौह स्तंभ है वो गुप्तकालीन धातु निर्माण का सर्वोत्कृष्ट उदाहरण है। और आपको बता दूं कि अगर युद्ध देवता की बात करते हैं तो युद्ध देवता के रूप में कार्तिक की पूजा हुआ करती थी गुप्त काल में। बौद्ध धर्म में एक नए दर्शन का प्रादुर्भाव हुआ था इसी काल में। पूछ ले कि विज्ञानवाद किससे संबंधित है, तो दोस्तों आपको बता दूं कि विज्ञानवाद बौद्ध धर्म से संबंधित है। इस क्वेश्चन में देखो कितने क्वेश्चन बन रहे हैं कि विज्ञानवाद किस धर्म से संबंधित है, तो विज्ञानवाद दोस्तों बौद्ध धर्म से संबंधित है। ठीक है, अब पूछ लें कि जो विज्ञानवाद बौद्ध धर्म था, जो दर्शन था वो किस काल में हुआ, तो गुप्त काल में। एक क्वेश्चन में तीन क्वेश्चन बन रहे हैं, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछे गए क्वेश्चन है। आप ना ये हो गया, दो क्वेश्चन आपको मैं देता हूँ जो बाहर है, इससे इम्पोर्टेंट है, लेकिन बताइए गुप्त वंश के इतिहास के पश्चात उत्तर भारत में बड़े भाग का पुनर्गठन किसने किया? आपके पास है ऑप्शन 4, आपको राइट आंसर देना है। बताइए क्या होगा। आपके पास है चालुक्य, राजपूत, हर्षवर्धन और शक। तो आपको बता दूं मैं, इसका राइट आंसर है दोस्तों हर्षवर्धन के काल में उत्तर भारत में बड़े भाग का पुनर्गठन किया गया। ठीक है, फिर है नेक्स्ट एक क्वेश्चन और है, कुमार गुप्त के शासन के दौरान गुप्त साम्राज्य पर किसने हमला किया था? ठीक है, तो इसका बताना एक ही है, हूण हूण सफ़ेद हूण लान हूण। तो इसका राइट आंसर है दोस्तों सफ़ेद हूण। क्या? सफ़ेद हूण इसका राइट आंसर है। ठीक है, याद रखिएगा। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। वीडियो अगर पसंद आया हो तो लाइक और शेयर भी करें। आपको कमेंट बॉक्स में बताना है कि वीडियो आपको कैसा लगा। ठीक है दोस्तों, पहले वाले वीडियो भी पूरे ज़रूर देख लें, मैंने सभी के वीडियो डाल दी हैं। गुप्तकालीन के आज डाल दिया है, उससे पहले मुगलकालीन प्रशासन, सभी की वीडियो प्रशासनों के मैंने डाल दिए हैं। मुगलकालीन भी डाल दिया है, दिल्ली सल्तनत का भी डाल दिया है, तो उनको पूरा ज़रूर देख लें। उसके अंदर क्वेश्चन भी है, आपको इंटरेस्ट भी आएगा। तो दोस्तों देखने के लिए धन्यवाद आप सभी का। पढ़ते रहें, आगे बढ़ते रहें। धन्यवाद आप सभी का।